दोस्तों, आज मैं आपको विलेय विलायक में पहचाना बता दूँगा कि किस प्रकार आप किसी भी solution में अर्थात Vilayan में बता देंगे कि हाँ यही विलेय है और यह विलायक है। तो अगर आप YouTube app पर यह वीडियो देख रहे हैं तो शायद ये 240 क्वालिटी में मतलब 240p तक ही चले। तो अगर आपको इसे एचडी में देखना हो मतलब अच्छी क्वालिटी में देखना हो तो कृपया करके गूगल क्रोम का यूज करिए। उसमें जाकर अपना यूट्यूब चैनल खोलिए गूगल क्रोम में, वहाँ पर डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करके उसे डेस्कटॉप साइट पर कर लीजिए। उसके बाद उसमें जब आप सर्फिंग करेंगे तो वहाँ पर आप क्वालिटी को एचडी तक बढ़ा सकते हैं। कोविड नाइन्टीन की वजह से यूट्यूब ने अपने कुछ बदलाव किए हैं जिनके कारण वीडियोज़ में क्वालिटी को 240 से अधिक नहीं बढ़ाया जा पा रहा है। तो रुकावट के लिए खेद है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जैसा कि हम जानते हैं, विलेय विलायक यह दोनों Vilayan में रहते हैं। विलेय और विलय, विलायक के संयुक्त रूप को ही Vilayan कहते हैं। अगर हमें किसी चीज़ की कंसंट्रेशन को व्यक्त करना रहता है तो हम मास बाय परसेंटेज, जिसे परसेंटेज वेट बाय वेट से प्रेजेंट करते हैं। तो इसका जो फार्मूला होता है वो होता है, देखिए जो इसमें पहला डब्लू है इसके, इसको हम solute के लिए प्रयोग करते हैं और दूसरे वाले डब्लू को solution के लिए प्रयोग करते हैं। और यही चीज़ छात्रों में बहुत देखी जाती है। मैंने देखा है कि छात्र भूल जाते हैं कि यह solute, solution उन्हें ध्यान नहीं रहता और वो इसे solvent समझ लेते हैं। Solute तो सही है लेकिन यहाँ पे वो solvent कर देते हैं, जो मिस्टेक कर देते हैं। ये सिली मिस्टेक है, इसे थोड़ा सा ध्यान दिए, दिया कीजिए अपने आप पर, देखिए क्या आपसे भी वही गलती हो रही है या नहीं। तो इसका फार्मूला जैसा कि हम जानते हैं, मास ऑफ solute, क्योंकि यहाँ पे पहला डब्लू solute के लिए है, और मास ऑफ solution क्योंकि यहाँ पर दूसरा डब्लू solution के लिए है, और ये परसेंटेज है इसलिए इंटू हंड्रेड कर दिया गया। तो इस प्रकार परसेंटेज वेट बाय वेट का फार्मूला ये हो गया। तो अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए ये आपका कोई, इसमें आप ए कोई चीज़ है और बी कोई चीज़ है, ये इसमें, ये इसमें है, ठीक है, ये ए है, ये बी है। तो ए और बी के पूरे मिश्रण को solution कहेंगे, ठीक है। ए और बी के पूरे मिश्रण को solution कहेंगे। लेकिन अब ए और बी में कोई एक solvent होगा और कोई एक solute होगा, तो इसे हम एक ट्रिक से पता कर सकते हैं। वो ट्रिक इस प्रकार है कि solution में जिसकी मात्रा ज़्यादा होती है उसे हम solvent का मान लेते हैं, कहते हैं, तथा जिसकी मात्रा अपेक्षाकृत कम होती है उसे solute कहते हैं। तो अगर यहाँ पर माना जाए कि ए की मात्रा अधिक है तो ये जो ए है यह solvent है, solvent मतलब Vilayak, और बी solute है क्योंकि उसकी मात्रा कम है, ऐसा हमने माना है कि बी की मात्रा कम है। चलिए मान लेते हैं बी की मात्रा कम है और ए की मात्रा, ये ए है और ए की मात्रा ज़्यादा है, ये ए है और ए की मात्रा ज़्यादा है। इस प्रकार ए हो जाएगा solvent और बी हो जाएगा solute. तो ये आपका ट्रिक हो गई। और एक चीज़ और जो होती है, जैसा कि हम जानते हैं कि यदि हमें दिया हो कि 20% वेट बाय वेट solution दिया हो और यह solution NaCl का solution हो, ये जो 20% वेट बाय वेट solution दिया गया है ये NaCl का solution है, तो इसका मतलब यह होगा, इस 20% वेट बाय वेट NaCl के solution का मतलब यह होगा कि इसमें 20 ग्राम NaCl है, 20 ग्राम NaCl है। और 80 ग्राम वाटर है। और जो solution है वो 100 ग्राम है, solution 100 ग्राम है। इसी 100 ग्राम solution में देखिए 20% वेट बाय वेट, 20% वेट बाय वेट NaCl का solution है, तो इसका मतलब हुआ कि इसमें NaCl जो है वह 20 ग्राम है और, और ये जो 20 ग्राम है यही विलेय है क्योंकि ये कम है। और अब इसमें वाटर है, जो वाटर होगा, वाटर अर्थात Vilayak, घोलने वाला solvent, ये 80 ग्राम है। और अब इन दोनों को जब मिला देंगे, मान लीजिए इन दोनों को, मान लीजिए हमने इन दोनों को एक बर्तन में मिला दिया, ठीक है, मान लीजिए इन दोनों को एक बर्तन में हमने मिला दिया, तो अब ये 100 ग्राम जो बनेगा अब ये जो सौ ग्राम बनेगा यही solution कहलाएगा, यही solution कहलाएगा यह सौ ग्राम। आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो उसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में अपने सवाल पूछिए, कुछ अन्य टॉपिक पर पूछना हो वो भी कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, मैं बता दूंगा, बताने का प्रयास करूंगा, आपको समझाने का प्रयास करूंगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.